हेलो दोस्तों, नमस्कार। S M K C channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियो, कल का भी अगर मार्केट की बात करें दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, सो इन दोनों वीडियो को जरूर स्टडी कर लेना। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों फिलहाल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें निफ्टी फिफ्टी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बाजार में प्लस माइनस यहाँ पे चलता रहता है। एंड जैसे कि आपको पता है दोस्तों मार्केट में बहुत सारे सेक्टर्स आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड जैसे मैंने आप लोगों को हमेशा बताया है कि कोई भी सेक्टर अगर आप देखोगे तो वो मतलब हमेशा टॉप पे नहीं रहेगा। ये सर्कल में हमेशा बनाता हूँ, आपको बाय हार्ट भी हुआ होगा कि कोई भी सेक्टर लाइफ टाइम ये टॉप पे नहीं रहेगा। एंड कोई भी सेक्टर अगर देखा गया तो लाइफ टाइम वो बॉटम पे भी नहीं रहता है। एंड मैं एवरेज सेक्टर की बात कर रहा हूँ, एवरेज मतलब देखा गया तो उसका डिमांड हमेशा रहता ही है, राइट। मतलब खराब सेक्टर की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, जो कि अगर देखा गया तो उसका बेस्ट भी वर्स्ट ही रहता है। सो, हम लोग अगर एक नॉर्मल अगर एवरेज सेक्टर की बात करें तो जैसे मैंने कहा कि कोई भी सेक्टर टॉप पे नहीं रहता है एंड कोई भी सेक्टर बॉटम पे नहीं रहता है। ये साइकिल की तरह ऊपर नीचे ऊपर नीचे यहाँ पे चीज़ें चलती रहती है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल ऑलरेडी हो चुका है, आपको पता है कि I T sector I T sector एक टाइम पे बहुत अच्छा कर रहा था, अभी थोड़ा आराम करेगा। आप लोगों को पता है केमिकल सेक्टर कितना अच्छा कर रहा था, then ऊपर से थोड़ा आराम कर रहा है। एग्रीगेटली अगर आप उनके पाँच पाँच साल के रिटर्न देखोगे तो लॉन्ग टर्म होल्डर्स को तो बहुत ही, शेयर होल्डर्स को तो अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं। हाँ, जो अभी अभी एंटर किए हैं उनको वो दर्द सहना पड़ेगा, क्योंकि हर किसी को उस दर्द से गुजरना पड़ता है। एंड दोस्तों ये मल्टीपल अलग अलग सेक्टर्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। उसमें से अगर अभी की अगर हम लोग बात करें सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस अगर कोई यहाँ पे अच्छा दे रहा है तो दोस्तों वो यहाँ पे दे रहा है ऑटो सेक्टर। यस, आज के दिन भी हम लोगों ने देखा एक डिसेंट परफॉर्मेंस यहाँ पे ऑटो सेक्टर में हम लोग को देखने को मिल रहा है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक भी कर दूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्या देखने को मिल रहा है आपको। यस, आपका जो फोकस है वो गया होगा यहाँ पे हरे चार्ट पैटर्न के ऊपर। याद है एक टाइम ऐसा था कि पूरा लाल निशान से भरा था। लाल निशान का अर्थ क्या रहता है? यस, जितने भी स्टॉक्स है वो बावन वीक लो पे चल रहे हैं। एंड हरा निशान क्या बताता है? यस, कि कितने सारे स्टॉक्स आप देख सकते हो बावन वीक हाई पे चल रहे हैं। ये उनका बहुत सारे स्टॉक्स का ऑल टाइम हाई भी है। सो, बताने का मकसद क्या, जैसे मैंने आपको बताया था कि हमेशा ये सर्कल इसी तरीके से वर्क करता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कभी भी आप पोर्टफोलियो बनाते हो, कोई भी स्टॉक हो, ए बी सी डी ऐसे मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, एक्स वाई जेड, कोई भी अलग अलग सेक्टर से सब कुछ, तो ये मत बोलना कि यार देखिए ये कितना अच्छा रिटर्न दे रहा है, इसने तो सौ परसेंट दिए, इसने तो दो सौ दिए, इसने तो बीस परसेंट दिया, अरे ये तो दो सेक्टर देखा गया, ये तो एफ एम सी जी वाला है, ये तो ऑटो वाला है, ये चल ही नहीं रहा है, ये खराब है, इसको बेचकर इसी में पैसा लगा। तो ऐसी गलती कभी नहीं करनी है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। एंड मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि इनिशियल स्टेज में ये सारी चीज़ें मैं एक्चुअली गलतियाँ कर चुका हूँ कि ये नहीं चल रहा है, यही बेस्ट है, केमिकल क्या भाग रहा है, इसी में सारा पैसा फिर यहाँ से डाइवर्ट कर दिया। एंड बाद में कुछ समय के बाद एक्सपीरियंस से गेन हुआ कि हर किसी का टाइम आता है, राइट। जो टॉप पे वो वो भी नीचे आएगा, जो टॉप पे वो भी कंसोलिडेट करेगा, वो नीचे है वो भी टॉप पे आएगा। और यही चीज़ें देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं आपको ही आंखों के सामने जब ऑटो सेक्टर पूरा पीट रहा था, आज देखिए कितना अच्छा यहाँ पे कर रहा है। एंड अगर हम लोग I T sector की बात करें, I T कोई बर्बाद नहीं हुआ है। थोड़ा सा मैंने मीडिया के ऊपर क्लिक किया, एक काम कर लेता हूँ, I T के ऊपर क्लिक करता हूँ। जो पूरा हरे निशान में देखने को मिल रहा था, ये देखिए लाल लाल निशान से पूरा यहाँ पे हम लोग को खून ही खून देखने को मिल रहा है। इसका अर्थ ये नहीं कि ये बर्बाद हो गए, चलो ये इनका दुकान बंद हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहता है। आप इनके पाँच पाँच साल के रिटर्न्स देखोगे तो कमाल के रिटर्न्स आपको मिलेंगे। तो इसलिए कहता हूँ कि एवरेज साल अगर आप Stock Market में आते हो, चार पाँच साल का नजरिया लेके आओ, क्योंकि ये सेक्टर ऐसे ही रोटेशन चलता रहता है। एंड ऑटो सेक्टर की बात करें तो आप लोगों को पता है मार्केट में अगर आप होंगे तो दो हज़ार अठारह से जो इनकी बैंड बजी है, तो आप लोगों को पता है कि अभी जाके इनमें वो रिकवरी देखने को मिली है। एंड सेक्टर रोटेशन हम लोग को ऑटो सेक्टर में देखने को मिल रहा है। प्लस कुछ अच्छी खासी चीज़ें इनके फेवर में देखने को मिल रही है, जैसे कि अगर हम लोग बात करें मेटल, मेटल के दाम भी हम लोग को बहुत सस्ते देखने को अभी मिल रहे हैं। ये प्लस माइनस होता रहता है मैक्रो इकोनॉमिक्स की तरह। अगर हम लोग बात करें ऊपर जाएगा ये नीचे जाएगा, सरकार को डिसीजन लेने पड़ेंगे, टैक्स लगाएंगे, टैक्स घटाएंगे, ये चीज़ें चलती रहती है, राइट। बट फिलहाल इसके चलते हम लोग को ऑटो सेक्टर में एक बाहर आते हुए देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप ऑटो सेक्टर में वैरायटीज़ है, वैरायटीज़ मतलब अगर आप टू व्हीलर्स की अगर हम लोग बात करें, ऑटो एंसिलरी की बात करें, येस इन सेक्टर्स में भी आप लोगों को अच्छा खासा अभी डिमांड आते हुए देखने को मिल सकता है। सो कौन से स्टॉक्स को आप लोगों ने स्टडी करना चाहिए अगर आपके पास है तो पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि आप इनको बेचने से पहले जरूर एक बार विचार कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे टू व्हीलर्स की बात कर लेते हैं। अभी टू व्हीलर में भी बहुत सारे कंपनीज आपको मिलेंगे, बट हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे बजाज ऑटो, बजाज ऑटो के ऊपर आप लोग जरूर फोकस यहाँ पे रख सकते हैं, अच्छी कंपनी है। आप सभी के पाँच साल के चार्ट पैटर्न देख लेना, मैंने इन चीज़ों को इतना रिपीट किया है कि आपके दिमाग में फिट बैठ चुकी होंगी, राइट। एक बार बोल दूंगा ना तो आप भूल जाओगे, बट ये बार बार बोल के मैंने चीज़ें आप लोगों के दिमाग में फिट कर दी है। देखिए दो हज़ार अठारह से ये साइडवेज पैटर्न दिखाते हैं, ये तो कोविड था, ये तो ट्वेंटी ट्वेंटी तो चल जाता है, बट उसके बाद देखिए तो ये चीज़ें अभी हम लोगों को यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, सेक्टर रोटेशन, उसमें बजाज ऑटो टू व्हीलर में फोकस रख सकते हो। टी वी एस मोटर, ये कोई ऐसे वैसी एरा गहरा बोलते हैं ना कंपनी नहीं है। आप अगर इसका भी पाँच साल का डेटा देखो कि ये देखिए कोई नहीं बचा था जब यहाँ पे गिरावट हुई थी, बहुत ही अच्छी खासी पिटाई होती, बट देखिए अच्छे कंपनीज कम बैक करते हैं, हाँ टाइम जरूर लगता है। एंड मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे, ये देखिए अच्छा ही चार्ट पैटर्न था, बट दो हज़ार अठारह में कुछ सरकार के पॉलिसियाज डिसीजन ऐसा था एंड उनके ऊपर जो मार पड़ी वो तो लगभग बहुत पेनफुल था, राइट। Then अगर हम लोग बात करेंगे Eicher motor, yes Eicher motor भी स्टॉक आपको चौंका सकता है यहाँ पे, राइट। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे इसका भी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न तो हर किसी को केस स्टडी तो पता है, राइट। बट अब देख सकते हो दो हज़ार अठारह में ये भी गिरा था, इसमें भी रिकवरी देखने को मिल रही है। मैं बार बार आपको बता चुका हूँ, बहुत सारे लोग आयशर मोटर में इन्वेस्ट करते हैं इसीलिए क्योंकि वो कहानी देखते हैं सत्रह रुपये का स्टॉक कैसे पैंतीस हज़ार हो गया, कैसे चार करोड़ कमा लिए किसने, वो सही कहानी है। बट ये कोई रीज़न नहीं होता है कि आप अभी जाके उसमें इन्वेस्ट करो। आपका रीज़न क्या होना चाहिए, येस वो कंपनी कैसे आगे फ्यूचर में ग्रोथ क्या है, जो डिमांड है क्या वो कंपनी सप्लाई कर पाएगी कि नहीं, अभी इलेक्ट्रिक बाइक्स के रिलेटेड भी चर्चा चल रही है, इस कंपनी का क्या प्लान चल रहा है, तो ये आपका फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। वैसे देखा गया आयशर मोटर कोई खराब कंपनी नहीं है, तो इसमें भी हम लोग को चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। हीरो में थोड़ा सा संभल कर जाना चाहिए, ऐसा पर्सनली मुझे लगता है, राइट। बाकी और भी आप लोगों को ऐसे कंपनीज देखने को मिल जाएंगे।
Then बात करेंगे दोस्तों तो फोर व्हीलर में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, यहाँ पे ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ महिंद्रा एंड महिंद्रा यहाँ पे ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। ऑल टाइम हाई हम लोग को यहाँ पे नए नए स्तर देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड जो डिमांड है ये भी फुलफिल करने के लिए कंपनी टर्न अराउंड कर रही है। टाटा मोटर में भी एक अच्छा खासा रोटेशन देखने को यहाँ पे मिला है, तो इसको भी आप फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। Then Maruti Suzuki दोस्तों, येस ये रिटेल स्टार इसको तो अवॉइड करते हैं क्योंकि आठ हज़ार का स्टॉक है, मैं समझ सकता हूँ, बट येस इस कंपनी की भी अगर हम लोग बात करें, अगर आप इसको चेक करोगे पाँच पाँच साल में इतना कुछ खास न्यूज़ ना आते हुए भी इसमें बड़ा क्रैश नहीं हुआ है। ये एक अगेन कहना चाहूँगा, ये तो कोविड था, वरना अगर देखा गया तो ये एक साइडवेज पैटर्न पे ही है। सो डेफिनेटली मारुति भी कोई ऐसी वैसी कंपनी नहीं है, आपको पता है कि फिफ्टी परसेंट मार्केट शेयर इन्हीं का है। नॉर्मल पैसेंजर व्हीकल की बात करें, टाटा मोटर तो इलेक्ट्रिक व्हीकल को कैप्चर करने के लिए पूरी आ, मतलब अपना जोर लगा रहा है यहाँ पे। सो ज़रूर मारुति भी आप लोग ज़रूर फोकस में यहाँ पे रख सकते हैं। वैसे तो आज इनका एक कोई तो नया मॉडल अभी इनका बुकिंग कुछ तो स्टार्ट हुआ है ना, ग्यारह हज़ार या दस हज़ार में बुकिंग यहाँ पे कुछ होने वाला है। ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में आप चाहो तो इस न्यूज़ से रिलेटेड कुछ डिटेल्स यहाँ पे सर्च करके बता सकते हो। यस, आज ही के दिन कुछ तो यहाँ पे खबर यहाँ पे आई थी, कोई नई नया मॉडल से रिलेटेड बात है। Then बात करेंगे हेवी व्हीकल्स, जो एकदम ऐसे सॉलिड ट्रक जैसी टेम्पोस की बात करें तो इसमें अशोक लेलैंड, अशोक लेलैंड भी अगर आप देखोगे पाँच साल में, देखिए सबके चार्ट पैटर्न अगर आप चेक करोगे, थोड़ा सा रिफ्रेश होने के लिए टाइम लगेगा। ये देखिए हो गया, यहाँ पे देखिए क्यों क्यों ऐसा ऐसा रिकवरी क्यों देखने को मिल रहा है। अगर ये कंपनियां में वाकई में दम नहीं होता ना दोस्तों, ये रिकवरी होती ही नहीं। मतलब ये कंपनी अच्छी है, अगर आप इनके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे, ये देखिए ये कंपनियां अच्छी है। सो ये सेक्टर में हम लोगों को ये रोटेशन और ये चीज़ें याद रखनी है दोस्तों। अगर आपके पास एफ एम सी जी है या फिर आपके पास फाइनेंस सेक्टर है, बैंक है, तो इसका अर्थ ये नहीं कि वो ख़राब हो गए करके, वो हर किसी के इसमें आने वाले। अगर आपको लगता है कि ये, आ, कोई एक्स वाई जेड स्टॉक है, वो सेक्टर क्या भाग रहा है सर, यही बेस्ट है और उसी में पैसा लगा दूँ, जैसे मैंने इनिशियल स्टेज में आप लोगों को अभी अभी एग्जाम्पल दिया था कि वो गलती बिल्कुल भी नहीं करनी जो इनिशियल स्टेज में हर कोई करता है, जिसमें मैं भी था, तो वो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे सतर्क यहाँ पे कर दिया। हर किसी का टाइम आता है, अगर आपका सेक्टर अच्छा है एंड स्टॉक अच्छा है कोई बात नहीं, ये पाँच साल में आप लोगों को झेलना पड़ेगा ही। ऐसा कभी नहीं होता है कि रोज स्टॉक भागते रहता है भागते रहता है भागते रहता है और भागते ही रहेगा। ये थोड़ा सा सुनने के लिए भी अजीब लग रहा है, राइट। सो ये चीज़ें आप लोगों को समझनी है। नेक्स्ट बात करेंगे Olectra green tech electric vehicle में बसेस से रिलेटेड, ये भी अच्छी कंपनी है। तो है अगर आप, आपके पास तो शांति से बैठना पड़ेगा। ये देखिए पाँच साल के रिटर्न्स अगर आप देखने कितने, सात सौ इक्कीस परसेंट के रिटर्न, बट ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग होगी कि नहीं? डेफिनेटली होगी, क्यों नहीं होगी। तो आप देख सकते हो ऊपर से स्टॉक कितना है, चालीस परसेंट नीचे आ गया। अभी जिसने अभी अभी एंटर किया वो तो इस स्टॉक को तो गाली देता होगा, बोलता काय की अच्छी कंपनी, मेरा तो चालीस परसेंट का नुकसान हुआ। सर जी आप अभी अभी एंटर कर रहे हो, राइट। ऐसा थोड़ी ना होगा कि मतलब एक बैट्समैन फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे तीन सौ रन बनाता है, राइट। तीन सौ रन बनाने के लिए अच्छा खासा पिच पर जमना पड़ेगा। आप बोलते हैं मैं दस पंद्रह बॉल खेलूंगा और मुझे रिजल्ट में तीन सौ रन चाहिए, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। ये बिल्कुल मतलब प्रैक्टिकल बात मैं आप लोगों को बता रहा हूँ दोस्तों। आप अभी अभी एंटर किए हो, आपको भी झेलना पड़ेगा ये टॉर्चर। हर किसी ने झेला है, हम लोगों ने भी झेला है और बहुत सारे लोगों ने झेला है। एंड जो लोग टिके उस टॉर्चर के साथ, वो डिजर्व करते हैं ये रिटर्न्स। पाँच पाँच साल के रिटर्न देखिए इनके सात सौ सात सौ परसेंट के रिटर्न्स, जिन्होंने खुद से स्टडी की होगी, राइट, एंड जिन्होंने होल्ड नहीं किया होगा वो पछता रहे होंगे। तो इसीलिए कह रहा हूँ दोस्तों, स्टॉक सिलेक्ट करना, एग्जिट करना कोई बड़ी बात नहीं है, बच्चा भी कर लेगा। कल जाके कोई तो स्टॉक आप खरीद लोगे, राइट, एंड बेचना है तो वो बेच भी दोगे। यस, बार बार ये चीज़ें मैं रिपीट करता हूँ, आपके दिमाग में डालता हूँ। इन्वेस्टेड रहना सबसे टफेस्ट बात रहती है। क्यों? क्योंकि इन्वेस्टेड रहने के लिए आपका कॉन्फिडेंस हाई होना चाहिए। किसी की बातें सुन के अगर आप मोटिवेट होते हो, जिसमें मैं भी आता हूँ, तो फिर कोई मज़ा नहीं है उसमें। आपको खुद को पता होना चाहिए इस कंपनी का पोटेंशियल क्या है। ऐसा कभी कभी बहुत बार होगा कि आपके स्टडी के बावजूद वो स्टॉक तीन चार साल ना चले और एक साल ऐसा चलेगा, फिर ज़बरदस्त रिटर्न्स बनेंगे, राइट। तो ये चीज़ें आप लोगों को सीखनी पड़ेगी, राइट, और कोई चारा यहाँ पे नहीं है। Then auto ancillary की बात करें, देखिए मिंडा इंडस्ट्री मैंने बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे बताया है, मैं कभी रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, बट मैं बताना चाहूँगा ये चैनल क्रिएट भी नहीं किया था, उससे पहले से मेरे पास ये कंपनी है, इनके क्लाइंट्स इतने सॉलिड है तो डेफिनेटली कुछ तो बात होगी इस कंपनी में। इसका अर्थ ये नहीं कि चलो पूरा पैसा एफ डी एफ डी तोड़ के इसमें लगा दूँ करके, मार्केट है, रिस्क हमेशा रहती है, राइट, बट ये चीज़ आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। पाँच पाँच साल के रिटर्न देखिए कितना है, थ्री सेवेंटी परसेंट के रिटर्न। तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पे समझ सकते हैं। इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा होने चाहिए, ये एग्जैक्टली बॉटम साइड पे था इसीलिए आप लोगों को ऐसा देखने को मिलेगा, वरना बहुत ही कमाल के। और ये देखिए दो हज़ार अठारह में भी ये भी साइड ऑन चल रहा था, क्योंकि ऑटो कंपनीज को ये सप्लाई करता है ना। तो ये बातें आपको समझनी है कि इन कंपनीज में अच्छा खासा डिमांड आ सकता है। टालब्रोस, ये भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया स्टडी करने के लिए। यहाँ पे ये तो अल्टीमेट छोटी कंपनी है, छह सौ करोड़ का मार्केट कैप है, आर या पार वाला स्टॉक है, राइट। बीच में अभी वापस देख सकते हैं पाँच सौ आ गया, बीच में तो चार सौ के करीब आया था। तो इस तरीके की चीज़ें चलती है। Then Motherson Sumi की बात करें, थोड़ी सी बड़ी कंपनी है यहाँ पे, राइट, बहुत ही धीमे धीमे चलेगी, पाँच पचास हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है। तो इन कंपनीज को आप लोग क्या कर सकते हो, ज़रूर यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। बताने का मेन मकसद एक ही था दोस्तों कि यहाँ पे आप देख सकते हो हर किसी सेक्टर की अगर मैं बात करूँ, जैसे मैंने शुरुआत में यहाँ पे बताया था, हर किसी सेक्टर के साथ हम लोग को ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिलती रहती है, राइट। तो ये बातें आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए, राइट। ऐसा नहीं कि ये नहीं चल रहा है तो मतलब ये नहीं चल रहा है इसको बेच दो, फिर ये नहीं चल रहा है इसको बेच दो, फिर इसका पैसा यहाँ पे लगा दो, उसका पैसा यहाँ पे लगा दो, राइट, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। अगर कोई यहाँ पे बेस्ट परफॉर्मेंस अभी दे रहा है सेक्टर, उसके भी दिन आएंगे, वहाँ पे भी प्रॉफिट बुकिंग होगी, क्योंकि जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर रहते हैं वो पैसा लगा कर लगाते रहते, निकालते रहते, लगाते रहते, निकाल के रहते, राइट। तो इसके चलते कभी ना कभी वो उन सेक्टर में भी हम लोग को दबाव देखने को मिलता रहता है। सो आशा करता हूँ आपको मेन पॉइंट यहाँ पे समझ में यहाँ पे आया होगा। एंड अगर आपके पास ऑटो वाली कंपनी है, जरूर आप इनके ऊपर फोकस यहाँ पे बनाकर रख सकते हो, एक्स्ट्रा स्टडी कर सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इसको लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों के सारे वीडियोस की लिंक प्रोवाइड यहाँ पे कर दी जाएगी। सो आशा करते हैं वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।